Hello students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, IMED यानी industrial management and entrepreneurship development, जिसे हम हिंदी में औद्योगिक प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास के नाम से जानते हैं, उसका जो छठवां चैप्टर है जिसका टाइटल है विभिन्न क्षेत्रों में प्रबंधन का स्कोप यानी management scope in different areas. तो इस चैप्टर को हम पूरा का पूरा आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। तो मैं आपको बता दूं स्टार्टिंग में कि इस पूरे चैप्टर में टोटल चार टॉपिक हैं, यानी सिक्स सिक्स चैप्टर है तो 6.1, 6.2, 6.3 और 6.4। तो सभी टॉपिक्स को हम सिस्टमेटिक तरीके से कवर करेंगे। और जैसा कि मैं आपसे बताता हूं कि कोई भी चीज़ हमको पढ़ना है तो हमको उस शब्द पर ध्यान देना है, उस शब्द का अर्थ क्या है, मीनिंग क्या है, उससे कोरिलेट करते हुए हमको उसमें आगे बढ़ते जाना है। तो आइए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं। ये तो आपका सिलेबस है 6.1 पर। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है आपका मानव संसाधन प्रबंधन, अंग्रेजी में कहते हैं Human Resource Management. तो मानव संसाधन प्रबंधन क्या होता है, शॉर्ट में हम इसको कहते हैं HRM, human resource management मतलब एचआरएम लिखते हैं, या कई बार हम इसको शॉर्ट में सिर्फ एचआर भी कहते हैं। अब इसमें आगे बताने से पहले मैं आपको याद दिला देता हूं कि आपने एचआर शब्द का नाम जरूर सुना होगा एचआर इंटरव्यू के रूप में। आपको पता है एचआर इंटरव्यू क्या होता है, जब किसी कंपनी में कोई भी स्टूडेंट नौकरी के लिए जाता है तो उसका एचआर इंटरव्यू होता है। तो बच्चों वही एचआर जो कंपनी की तरफ से आते हैं वही एचआर डिपार्टमेंट की तरफ से आते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब उससे कोरिलेट करते हुए हम चीजें लिखेंगे कि जो एचआरएम यानी Human Resource Management या मानव संसाधन प्रबंधन जो किसी भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन में होता है तो आखिर उसके कार्य क्या-क्या होते हैं। अगर हम उन कार्यों को समझ लेंगे तो हम पूरा फिर उसके उद्देश्य भी समझ जाएंगे, फिर सारी चीजों को हम समझ जाएंगे। तो सबसे पहला जो एचआरएम का जो Human Resource Management है तो उसका सबसे पहला काम क्या होता है, किसी भी कंपनी के लिए या संगठन के लिए कर्मचारियों का चयन करना, यानी रिक्रूटमेंट या फिर सिलेक्शन करना। तो यही तो करते हैं बच्चों एचआर इंटरव्यू के द्वारा। क्या करते हैं वो, अपने यहाँ कंपनी में काम करने के लिए वो मैन पावर को सिलेक्ट करते हैं अलग-अलग लेवल के लिए, हर तरह के डिप्लोमा वालों के लिए भी, उसके बाद बीटेक वालों के लिए भी, आईटीआई वालों को भी लेते हैं, इससे कम जिनकी क्वालिफिकेशन है उनको भी अलग पदों के लिए चयनित करते हैं। तो सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट अब आपके माइंड में बैठ गया होगा कि जो एचआरएम का जो सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य है वो है उस कंपनी के लिए कर्मचारियों का चयन करना, यानी रिक्रूटमेंट या फिर सिलेक्शन जो प्रोसेस है वो एचआरएम या ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट की तरफ से किया जाता है। ठीक है बच्चों, दूसरा है जब वो कर्मचारी चयनित कर लेते हैं तो उन कर्मचारियों को ट्रेनिंग देने का काम भी किसके द्वारा किया जाता है, एचआर डिपार्टमेंट या एचआरएम या Human Resource Management का ये पार्ट है। ठीक है बच्चों, तीसरा, अब वो कर्मचारी काम कर रहे हैं तो उनका परफॉर्मेंस मूल्यांकन करना, यानी वो परफॉर्मेंस उनका क्या रहा, तीन महीने में, छह महीने में, एक साल में उनका मूल्यांकन किया जाता है कि जो कार्य उनको दिया गया था वो ठीक से करते रहे हैं कि नहीं, क्या मूल्यांकन है उनका, इसकी जिम्मेदारी भी किसकी होती है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट की। अगला है कर्मचारी हित की योजनाएं बनाना। कर्मचारी बेनिफिट के लिए डिफरेंट स्कीम्स चलाई जाती हैं, बहुत सारी अन्य योजनाएं चला जाती चलाई जाती हैं जो कर्मचारियों के हित के लिए होती हैं। प्रोत्साहन योजनाएं चलाई जाती हैं, उन कर्मचारियों को प्रोत्साहित किया जाता है आगे बढ़ने के लिए, अपना काम अच्छे से कंपनी करने के लिए, ताकि उससे अल्टीमेटली क्या होगा, कंपनी की ग्रोथ होगी, ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होगी, तो बेनिफिट एम्प्लॉयज़ का भी होगा। तो ये प्रोत्साहित करने का काम भी किसका होता है, एचआर का। इसके अलावा इनाम देना, इनाम की घोषणा, जैसे जो कर्मचारी बहुत अच्छा होगा कंपनी में घोषणा की जाती है कि उसको ये इनाम दिया जाएगा, उसको प्रमोशन दिया जाएगा या उसको पैसे का इतना पैसा उसको दिया जाएगा बोनस के रूप में। इस तरीके की जो घोषणाएं हैं वो भी hr management का एक हिस्सा होती हैं। इसके अलावा कर्मचारियों के लिए स्वास्थ्य एवं सुरक्षा योजनाएं बनाना, ये भी hr management का एक पार्ट होता है। क्या है करना, कर्मचारियों के लिए स्वास्थ्य एवं सुरक्षाएं योजनाएं बनाना। अब ये अगर आपने शब्दों पर फोकस कर लिया, क्या क्या, कर्मचारियों का चयन, कर्मचारियों को ट्रेनिंग, उनका परफॉर्मेंस मूल्यांकन, कर्मचारी हित की योजनाएं, प्रोत्साहित करना, उनको इनाम देना, कोई भी किसी तरीके का कुछ ट्रॉफी देना या पैसे के रूप में, और स्वास्थ्य एवं सुरक्षा योजनाएं बनाना, ये है। तो अब आप किसी इसको आसानी से इसकी परिभाषा के रूप में लिख सकते हैं। ये हमने कार्य बताए। अब यदि पूछ लिया जाए कि Human Resource Management के उद्देश्य बताइए, तो इन्हीं को बदल करके आपको लिख देना है कि एचआरएम के प्रमुख उद्देश्य निम्नांकित हैं। कर्मचारी का चयन करना, कर्मचारियों को, ये भी वही चीज आ जाएंगी। कार्य पूछ रहा है तो भी यही आ जाएगा। अब परिभाषा के रूप में आपको कैसे लिखना है इसको आप समझ लीजिए, इन्हीं पॉइंट्स के द्वारा हम परिभाषा लिखेंगे पैराग्राफ के रूप में। लिखिए, मानव संसाधन प्रबंधन ऐसा प्रबंधन होता है जो किसी कंपनी के लिए कर्मचारियों का चयन करता है, देखिए कॉमा, उनको ट्रेनिंग देता है, उनका परफॉर्मेंस मूल्यांकन करता है, उनके लिए योजनाएं बनाता है, उनको प्रोत्साहित करता है तथा उनको इनाम देता है और उनके स्वास्थ्य एवं सुरक्षा संबंधी योजनाएं बनाता है। तो ये जो प्रबंधन होता है कर्मचारियों के लिए किसी भी बड़ी कंपनी में या किसी भी कंपनी में या संगठन में या ऑर्गेनाइजेशन में, वो कहलाता है Human Resource Management या एचआरएम, या फिर उसको हम एचआर भी कहते हैं। अब ये बच्चों एचआरएम से रिलेटेड चाहे कोई भी प्रश्न आपसे पूछ ले, इन शब्दों पर फोकस करके आप उसको आसानी से लिख सकते हैं। इसी में एक आता है बच्चों मानव शक्ति नियोजन। मानव शक्ति को अंग्रेजी में कहते हैं मैन पावर। आपने सुना होगा, फिर वही बात, मानव शक्ति मैन पावर मतलब सीधे कर्मचारी की बात हो रही है, नियोजन मतलब प्लानिंग। तो मैन पावर प्लानिंग क्या होता है, तो सबसे पहले तो माइंड में रख लीजिए कि मानव शक्ति या मैन पावर वही कर्मचारी से ही है हमारा। कर्मचारी चाहे जिस लेवल के हों वो सब मैन पावर कहलाते हैं, जो काम करने के लिए हायर किए जाते हैं एचआरएम की तरफ से।
तो जो मानव शक्ति नियोजन या मैन पावर प्लानिंग है उसके अंतर्गत निम्नलिखित कार्य आते हैं। अब उनकी प्लानिंग बच्चों, आपने कर्मचारी हायर कर लिए, मान लीजिए एचआर डिपार्टमेंट ने कर्मचारी आ गए, तो अब सही संख्या में कितने कर्मचारी रखना है। कई बार क्या होता है, काम कम होता है, कर्मचारी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो उनकी छटनी भी की जाती है। कई बार कर्मचारी कम होते हैं, काम ज़्यादा होता है तो कर्मचारी ज़्यादा संख्या में रखे जाते हैं। तो ये कंपनीज में चलता रहता है, आपने सुना भी होगा। तो सबसे जो महत्वपूर्ण है इसमें मैन पावर जो आपका प्लानिंग है उसमें सही संख्या में कर्मचारियों को रखना, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। दूसरा, सही जगह पर सही कर्मचारी को रखना। भाई कोई भी कंपनी है, कई सारे उसमें विभाग होते हैं, तो किस विभाग में किस कर्मचारी को रखना है या कौन सा काम किस कर्मचारी को देना है, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। यदि आप कोई काम किसी गलत कर्मचारी को दे देंगे जो उसमें इंटरेस्टेड नहीं है या कर नहीं पाता है, तो वो काम की क्या होगी दक्षता, उसका जो आउटपुट है सब प्रभावित होगा। तो ये जो प्लानिंग है, ये मैन पावर प्लानिंग, ये बहुत ज़रूरी है। इसमें ये देखना कि सही संख्या में सही कर्मचारी हों, रहें, काम करें, सही जगह पर सही कर्मचारी को रखा जाए, सही समय पर सही कार्य करवाना, ये भी एक बहुत जिम्मेदारी वाला काम है और ये इसी में आता है मैन पावर प्लानिंग में। और कर्मचारी की आवश्यकताओं का पूर्वानुमान लगाना, यानी भविष्य में जब कंपनी ग्रोथ करेगी तो हमें कितने कर्मचारियों की आवश्यकता पड़ेगी, इसकी प्लानिंग पहले से ही तैयार रखी जाती है ताकि उसी हिसाब से आगे चल करके रिक्रूटमेंट किया जाए। तो ये सारे काम जो है मैन पावर प्लानिंग के अंतर्गत आते हैं। फिर से इनको पढ़ देता हूँ कि सही संख्या में कर्मचारियों को रखना, मैन पावर प्लानिंग, नाम से ही पता है, मैन पावर प्लानिंग मतलब एक प्लान तैयार करना, नियोजन यानी करना, किसके संबंध में, मैन पावर यानी कर्मचारियों के संबंध में। तो कि सही संख्या में कर्मचारी रहें, सही जगह पर सही कर्मचारी को रखा जाए, सही समय पर सही कार्य करवाया जाए उनसे, और कर्मचारियों की जो आवश्यकता है उसका पूर्वानुमान लगाया जाए। इसके साथ साथ में जो हमने ऊपर बात किए थे, कर्मचारियों का कौशल विकास करना भी, भाई कई उनकी स्किल को डेवलप करना। कोई कर्मचारी आया है रॉ है, जैसे किसी फ्रेशर स्टूडेंट को ले लिया, तो उनके अंदर जो स्किल है उसको निखारना भी इनका ये प्लानिंग का एक हिस्सा होता है। और कर्मचारियों हेतु ट्रेनिंग प्रोग्राम तैयार करना कि किस कर्मचारी को किस तरीके से हमको ट्रेनिंग के लिए तैयार करना है, काम के लिए तैयार करना है, वो भी इसी का मैन पावर प्लानिंग का एक हिस्सा होता है। तो क्लियर हो गया बच्चों, मैन पावर प्लानिंग का मतलब मैन पावर से मतलब मानव शक्ति या कर्मचारी ही मानव शक्ति होते हैं। प्लानिंग मतलब प्लान यानी योजना पूरी तैयार करना, उनको जो मैन पावर आपने रखी हुई है उनको सही समय पर कब इस्तेमाल करना है, सही संख्या में रखना है, सही काम देना है। ठीक है बच्चों, यही सारी चीज़ें और उनकी आवश्यकता का पूर्वानुमान लगा करके ताकि आगे रिक्रूटमेंट के लिए प्लान तैयार किया जा सके, कर्मचारियों के कौशल का विकास करना और उनको ट्रेनिंग प्रो, प्रोग्राम तैयार करना, ये भी सब उसी का हिस्सा है।
अब बात आती है देखिए निष्पत्ति मूल्यांकन की, यानी परफॉर्मेंस अप्रेजल। कर्मचारी रख लिए गए तो उनका बच्चों परफॉर्मेंस कैसा रहा, आपको पता होगा कई कंपनी क्या करती हैं, आपने सुना भी होगा कि कोई स्टूडेंट रखा लेकिन एक साल बाद कंपनी ने कह दिया कि आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, हम आपको नहीं रख पाएंगे। तो क्या हुआ, कंपनी ने कैसे ये जज किया, उसने परफॉर्मेंस अप्रेजल किया, यानी परफॉर्मेंस मतलब प्रदर्शन, या एक और शब्द प्रयोग किया जाता है हिंदी में निष्पत्ति, और अप्रेजल मीन्स या इवेल्यूशन मीन्स मूल्यांकन। तो निष्पत्ति मूल्यांकन या प्रदर्शन का मूल्यांकन यही कहलाता है परफॉर्मेंस अप्रेजल या निष्पत्ति मूल्यांकन। तो बच्चों, या फिर कई कंपनीज होती है, किसी कर्मचारी को एक साल उसने रखा ट्रेनिंग पीरियड में, उसका परफॉर्मेंस उसने आकलन किया, अच्छा रहा तो उसको और बढ़ा दिया कि आप हमारे यहाँ आगे और काम करिए, और हो सकता है उनको रेगुलर भी कर दिया जाए। तो इस तरीके की भी चीज़ें, तो वो कैसे किया जाता है, परफॉर्मेंस अप्रेजल या निष्पत्ति मूल्यांकन के द्वारा। तो निष्पत्ति मूल्यांकन या प्रदर्शन मूल्यांकन क्या होता है, ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक निश्चित समय अंतराल पर, निश्चित समय अंतराल पर किया जाता है। हो सकता है मंथली आपको कर्मचारी को वो किया, हो सकता है तीन महीने में, छः महीने में या एक साल में, हर कंपनी का अपना अपना होता है। एक निश्चित समय अंतराल पर व्यवस्थित तरीके से कर्मचारी के प्रदर्शन का मूल्यांकन किया जाता है, इसको कहते हैं प्रदर्शन मूल्यांकन या निष्पत्ति मूल्यांकन यानी परफॉर्मेंस अप्रेजल। अब इसकी विधियां कौन-कौन सी होती हैं, बिल्कुल सिंपल आप समझ जाएंगे। एक तो आजकल बहुत चल रहा है 360 डिग्री मूल्यांकन या 360 डिग्री असेसमेंट। 360 डिग्री का मतलब, 360 का मतलब पूरा घेर चक्कर, यानी चारों तरफ से उसके कर्मचारियों के प्रदर्शन के बारे में क्या किया जाता है, उसके सुपरवाइजर यानी ऊपर का जो अधिकारी है, सहकर्मी जो उसके साथ में काम कर रहे हैं, अगर कोई टीम बनी है तो उन टीम सदस्यों से पूरा फीडबैक और सूचनाएं ली जाती हैं उसके बारे में, और कर्मचारी से स्वमूल्यांकन यानी वो अपना सेल्फ असेसमेंट करके देता है, उससे मांगा जाता है पॉइंट्स में कि आपने क्या-क्या उपयोगी कार्य किए कंपनी हित में, आपका क्या योगदान रहा, आप खुद से बताइए। तो वो लिख के देता है कि भाई मैंने ये किया, मैंने ये चीज़ लागू किया, मैंने इतने इतने घंटे काम किया, मैंने इसमें प्रोजेक्ट को सबसे सक्सेसफुली संपन्न कराया। तो उन सब के आधार पर उसको कहते हैं स्वमूल्यांकन या सेल्फ असेसमेंट। तो इन सारी चीज़ों पर और कर्मचारी के स्वमूल्यांकन के आधार पर वो 360 डिग्री फीडबैक या 360 डिग्री क्या मूल्यांकन करके फिर उसका क्या किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है। तो इसको कहते हैं 360 डिग्री मूल्यांकन। दूसरा आप एक अलग से सिर्फ होता है स्वमूल्यांकन यानी सेल्फ असेसमेंट। जैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में होता है क्या है, सेल्फ असेसमेंट, स्वमूल्यांकन मांगा जाता है प्रत्येक वर्ष। उनको कहा जाता है कि ये फॉर्मेट होता है। जैसे टीचर से ही मांगा जाता है सेल्फ असेसमेंट। टीचर से क्या कहा जाता है, आपने कौन कौन से विषय पढ़ाए, उनका रिजल्ट कैसा रहा, कितने बच्चे पास हुए, कितने फेल हुए, प्रैक्टिकल में क्या स्थिति रही, आपके द्वारा कितने बच्चों को रोजगार दिलाया गया, वो सब टीचर्स अपना अपना बताते हैं। तो सबका अलग अलग होता है, किसी का परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, किसी का कम अच्छा रहता है, तो उसी को कहते हैं सेल्फ असेसमेंट। तो ये भी एक तरीका होता है कई सारी इंडस्ट्रीज में, कंपनीज में या ऑर्गेनाइजेशन में कंपनी के मूल्यांकन को जज करने का।
तीसरा है मूल्यांकन केंद्र विधि, कहते हैं असेसमेंट सेंटर मेथड। बहुत क्या होती है, बड़ी बड़ी कंपनीज जो होती हैं उनके यहाँ असेसमेंट सेंटर या मूल्यांकन केंद्र बने होते हैं, वहाँ बहुत सिस्टमेटिक तरीके से हर चीज़ व्यवस्थित होती है, वहाँ पर मूल्यांकन करता होते हैं, वो वहाँ पर उनको भेज दिया जाता है और वहाँ पर विभिन्न गतिविधियाँ और वो करा करके एक्टिविटीज़ उनके फिर उनका असेसमेंट किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है, तो उसको कहते हैं मूल्यांकन केंद्र विधि। अगला है रेटिंग स्केल विधि, एक्सीलेंट टू पुअर, यानी क्या किया जाता है, कर्मचारी की रेटिंग की जाती है कि ये कर्मचारी किस कैटेगरी में, यानी एक्सीलेंट से यानी बहुत बेस्ट है, उससे एक, एक मान लिया वेरी गुड है, फिर गुड है, फिर एक सामान्य है, फिर पुअर है, परफॉर्मेंस उसका कैसा रहा, इसको कहते हैं रेटिंग स्केल, यानी एक स्केल पैमाना बना लिया जाता है रेटिंग का, एक्सीलेंट से लेकर के पुअर तक। तो ये उसके आधार पर फिर उसका कर्मचारी का परफॉर्मेंस देखा जाता है, उसका मूल्यांकन किया जाता है। एक होती है चेकलिस्ट विधि। चेकलिस्ट का मतलब आप जानते हैं टिक करना, यानी यस और नो, ऊपर से नीचे तक प्रश्नोत्तरी तैयार कर दी जाती है और उसमें फिर यस और नो लिखा जाता है कि हाँ ये काम इसने किया, यस और नो, यस नो, इस तरीके से करते जाते हैं और फिर उसके मार्क्स प्रत्येक के रहते हैं यस के और नो के, और उस हिसाब से फिर कर्मचारी का देखा जाता है कि कितने मार्क्स इसने प्राप्त किए। छठा है उपभोक्ता द्वारा दिया गया फीडबैक। ये बड़ा महत्वपूर्ण होता है कि उपभोक्ता ने उस कर्मचारी के प्रति क्या फीडबैक दिया है, यदि वो डायरेक्ट उसका कांटेक्ट उपभोक्ताओं से है तो ये फीडबैक और रिव्यू बाय कस्टमर, ये भी चीज़ देखी जाती है। जैसे होता क्या है, जो कस्टमर केयर में बात किया करते हैं तो कस्ट कई बार आपने नोटिस किया होगा कि बात करने के बाद फिर एक मैसेज आता है, क्या आप बात करने से जो आपने जिनसे बात किया है वो क्या आप उनसे संतुष्ट हैं और आप उनको कितने नंबर देना चाहेंगे या कितना एक्सीलेंट की पुअर देना चाहेंगे, या पाँच में से या दस में से कितने। ऐसा कई बार होता है, आपने नोटिस किया होगा, आपके साथ भी होगा, मेरे साथ भी कई बार मैसेजेस आते हैं कि आप हमको रेट करिए। तो रेटिंग के द्वारा क्या करना है, उस कर्मचारी का मूल्यांकन करेंगे ना बाद में कि इतने कस्टमर्स को इन्होंने डील किया तो इतने नंबर मिले प्रत्येक कस्टमर ने। भाई एक कोई ए, अगर असंतुष्ट होगा तो खराब दे देगा पुअर, एक खुश होगा तो एक्सीलेंट दे देगा, तो उस आधार पर फिर नंबर जोड़ करके उनका किया जाता है। तो ये उपभोक्ता द्वारा दिया गया फीडबैक भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। एक सातवां होता है बलपूर्वक विकल्प विधि, इसको फोर्स वो मेथड कहते हैं। इसमें क्या किया जाता है, दो ऑप्शन सिर्फ रहते हैं, या तो ट्रू या फिर फॉल्स। उसमें ऑप्शन दे दी, अब वो मजबूर है कर्मचारी या तो सही लिखेगा या गलत बताएगा। तो कोई चीज़ जैसे प्रश्न लिख दिया, उसमें बताइए कि बताइए ट्रू है कि फॉल्स है आपकी नज़र में। अब वो क्या हो गया, बाध्य हो गया बलपूर्वक, जब या तो मुझे ट्रू कहना पड़ेगा या फॉल्स। फिर उसमें मार्क्स जोड़े जाते हैं और फिर उस आधार पर क्या होता है, परफॉर्मेंस का मूल्यांकन किया जाता है। तो बच्चों ये सात मेथड बताए, होते तो बहुत सारे हैं जो अलग अलग कंपनीज द्वारा, ये कुछ मैंने आपको एक जानकारी के लिए और परीक्षा में लिखने के दृष्टिकोण से आपको बताए हैं। फिर बता देता हूँ, 360 डिग्री मूल्यांकन, दूसरा है स्वमूल्यांकन यानी सेल्फ असेसमेंट, मूल्यांकन केंद्र विधि, जहाँ मूल्यांकन केंद्र बने होते हैं वहाँ भेजकर गतिविधियाँ करा करके मूल्यांकन किया जाता है। रेटिंग स्केल यानी एक्सीलेंट से पुअर तक रेटिंग दिलाकर, चेकलिस्ट विधि जिसमें यस और नो में आंसर दिया जाता है, उपभोक्ता द्वारा दिया गया फीडबैक और बलपूर्वक विकल्प विधि यानी जिसमें ट्रू फॉल्स के द्वारा उसको आकलन किया जाता है, वो ये सारे मेथड्स हैं जो उपयोग किए जाते हैं कंपनीज में। तो ये पहला 6.1 जो आपका सेक्शन था वो खत्म हो गया। चार सेक्शन है मैंने आपसे बताया इस चैप्टर में। तो पहला बच्चों किसके बारे में था? ह्यूमन रिसोर्स के बारे में या मानव संसाधन जो मैनेजमेंट होता है उसके बारे में हमने सारे पॉइंट्स आपके पढ़े। अब ये हम दूसरे उसमें चलते हैं 6.2 की तरफ, मटेरियल एंड स्टोर मैनेजमेंट, इसके फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव्स, abc analysis और EOQ बहुत महत्वपूर्ण है। तो अब फिर हम मटेरियल और स्टोर मैनेजमेंट पर आ गए हैं। ये कंपनी के अंतर्गत ही पहले हम किस पर आए बच्चों? Human Resource Management की बात यानी कर्मचारियों के बात में। अब हम किसकी बात कर रहे हैं इसी के अंतर्गत? मटेरियल एंड स्टोर मैनेजमेंट की। आपको पता है कि किसी भी कंपनी में अगर जैसे उत्पादन कार्य हो रहा है तो पदार्थ बाहर से मंगाया जाता होगा। जैसे कोई मान लीजिए किसी कंपनी में कोई इंडस्ट्री मान लीजिए, छोटी सी ही मान लीजिए आप, उसमें मान लीजिए आटे की कोई मिल है तो उसमें एक रॉ मटेरियल के रूप में क्या अनाज आएगा ना, अनाज आएगा, उसको पीसा जाता होगा, फिर वो पैकेट में बंद करके उसको भेजा जाता होगा मार्केट में। तो ये जो कोई भी कंपनी है उसमें अनाज स्टोर भी करती होगी बहुत बड़ी मात्रा में, तो वहाँ पर उसी को वो कह रहे हैं स्टोर मटेरियल यानी मटेरियल डिपार्टमेंट होता है, जो मैनेजमेंट होता है, क्या होता है, मटेरियल कैसे खरीदा जाता है और उसको स्टोर करने का तरीका। जैसे कि कोई कंपनी मैंने बताया ना फ्लोर मिल यानी आटे की मिल है, तो बहुत बड़ी संख्या में अनाज खरीदती होगी और उसको स्टोर भी करती होगी, तो स्टोर मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारियां हैं, और इसी में कुछ इन्वेंट्री मैनेजमेंट आता है तो उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो किसी भी कंपनी में जो ए, कोई संगठन है उसमें तीन तरह के माल खरीदे जाते हैं। या तो वो कच्चा पदार्थ खरीदते हैं जिसे रॉ मटेरियल कहते हैं, जैसे मैंने बताया कि गेहूं खरीदा फिर उसका आगे प्रोसेस होगा, आटा बनेगा, या कई लोग आगे का कुछ बना रहे हैं, प्रोडक्ट बनाकर बेच रहे हैं। दूसरा होते हैं अर्धनिर्मित प्रोडक्ट यानी semi finished product, semi finished इस अवस्था में रहते हैं, फिर उनको क्या है फिनिशिंग करके फिर फाइनल उत्पाद में प्रयोग किया जाता है। और तीसरा होता है पूर्ण निर्मित उत्पाद यानी फिनिश्ड मटेरियल। तो इनका क्या होता है फिनिश्ड मटेरियल का मतलब, जैसे कोई बाइक बनाने वाली कंपनी है तो सारे पार्ट्स तो नहीं बना रही है, कुछ पार्ट्स वो डायरेक्ट दूसरी कंपनी से खरीद के फिट कर ले रही है, तो वो फिनिश्ड प्रोडक्ट है ना, वो ले आई। जैसे मान लीजिए कोई टू व्हीलर, दो पहिया वाली कोई कोई भी आप मान लीजिए हीरो, होंडा, सुजुकी, टीवीएस, कोई भी आप मान लीजिए, तो वो टायर तो नहीं बनाती, टायर बने बनाए उसने फिनिश्ड प्रोडक्ट है खरीदा और उसमें जाके फिट कर देती है। इस तरीके की चीज़ें वो फिनिश्ड मटेरियल। तो यह तो बिल्कुल कच्चा पदार्थ है, तो खुद बना रहे होंगे, जैसे अगर प्लास्टिक मंगा लिया तो खुद से कोई चीज़ बना रहे हैं, या रबर मंगा लिया तो टायर खुद से बनाए ले रहे हैं, तो वो कच्चा पदार्थ। अर्धनिर्मित में मतलब सेमी फिनिश्ड स्टेज में है, उनको फिनिशिंग दे करके फिर वो आगे प्रोसेस कर रहे हैं, या फिर वो पूर्ण निर्मित पदार्थ होगा, यानी पूरी तरह से क्या होगा, बना हुआ होगा, सिर्फ उसको असेंबल किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं पदार्थ प्रबंधन की। तो आप समझ गए कि भाई किसी भी कंपनी में, इंडस्ट्री में या, या संगठन में पदार्थ खरीदा जाता है किसी न किसी रूप में। भाई कंपनी में कुछ तो हो रहा होगा ना, उत्पादन कार्य हो रहा होगा, असेंबली हो रही होगी, कुछ हो रहा होगा, तो या तो पूरा कच्चा माल खरीदा जाएगा या सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट या फिर फिनिश्ड प्रोडक्ट, तो ये आ रहे होंगे। अब आने के बाद अब ये पदार्थ प्रबंधन का देखिए रोल आ गया, मटेरियल मैनेजमेंट। तो पदार्थ प्रबंधन के जो प्रमुख कार्य हैं वो हम अब समझ लेते हैं, उससे पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि पदार्थ प्रबंधन होता क्या है। फिर उसी वही शब्द उद्देश्य में काम आ जाएंगे, वही उसके कार्य हैं, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ आ जाएगा। तो आप समझ लीजिए भाई मटेरियल मैनेजमेंट में या तो एक डिपार्टमेंट होता है मटेरियल, मान लीजिए मान लीजिए मटेरियल डिपार्टमेंट या मटेरियल एंड स्टोर डिपार्टमेंट या मैनेजमेंट में, तो क्या करेगा, पदार्थ को क्रय करने की जिम्मेदारी उसकी होगी, मटेरियल परचेजिंग की। पदार्थ प्लानिंग एवं नियंत्रण यानी मटेरियल प्लानिंग एंड कंट्रोल भी उसकी जिम्मेदारी होगी। तीसरा, पदार्थ की आपूर्ति करना, यानी जहां उसने क्रय तो किया, अब उसको आपूर्ति जहां करना है, सप्लाई करना है, ये भी उसकी जिम्मेदारी होगी, यानी पदार्थ की आपूर्ति करना यानी मटेरियल सप्लाई करना। चौथा है भंडार प्रबंधन भी इसी के अंतर्गत है, स्टोर मैनेजमेंट। भाई मटेरियल जब खरीदा जाएगा तो उसका भंडारण भी तो किया जाएगा, भंडारण करना मतलब स्टोर करना, तो उसको कहते हैं भंडार प्रबंधन यानी स्टोर मैनेजमेंट। आगे हम पढ़ेंगे तो स्टोर क्या होता है, थोड़ा सा और एक अलग टॉपिक बन जाता है, तो आगे हम पढ़ लेंगे। इसके अलावा पदार्थ हस्तांतरण, पदार्थ हस्तांतरण का मतलब होता है कंपनी के अंदर पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना, मटेरियल हैंडलिंग कहलाता है, तो वो भी उसकी जिम्मेदारी है। इन्वेंट्री नियंत्रण, इन्वेंट्री का मतलब होता है, अभी टॉपिक हम इसको आगे और डिटेल में पढ़ेंगे। इन्वेंट्री का मतलब है कितनी संख्या में हमको क्या, जो स्टॉक है यानी उत्पादों की कितनी संख्या में हमको वहाँ पर बनाए रखना है कंपनी के अंदर, ताकि ज़रूरत के अनुसार उसका इस्तेमाल किया जा सके, उसको कहते हैं इन्वेंट्री। अगला है मानकीकरण, स्टैंडर्डाइजेशन, ये भी उसका काम है क्योंकि मटेरियल वो खरीद रहा है तो ये मानकीकरण करना किसका काम है, ये आता है आपका मटेरियल मैनेजमेंट के अंदर। सरलीकरण करना, सिंप्लीफिकेशन, और इसके अलावा मान विश्लेषण, वैल्यू एनालिसिस। ये वैल्यू एनालिसिस का टॉपिक अलग है तो इसके बारे में हम बात करेंगे बाद में। और पैकिंग तथा डिस्पैचिंग, ये भी आप समझ गए होंगे, यानी पैकेट में बंद करके उसको डिस्पैच करना यानी मार्केट में उसको भेजना। तो ये और ये उचित समय पर एक और टॉपिक बड़ा महत्वपूर्ण है, ये लास्ट का जो नौवां चैप्टर है उसमें भी ये जेआईटी दिया हुआ है। जस्ट इन टाइम का मतलब होता है बिल्कुल ठीक समय पर। तो इसमें क्या किया जाता है, मटेरियल को स्टोर करने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होता है। जब क्या होता है, जब प्रोडक्शन शुरू होने वाला होता है उसी समय पदार्थ को मंगाया जाता है और सीधे जहां वो प्रोडक्शन पॉइंट होता है वहाँ पर पहुँचा दिया जाता है, तो स्टोरेज का खर्चा बच जाता है। तो जस्ट इन टाइम का मतलब बिल्कुल उचित समय पर या बिल्कुल सही समय पर, ये इसका मतलब निकलता है। बाकी डिटेल में हम बाद में पढ़ेंगे। तो ये भी किसका पार्ट है, मटेरियल मैनेजमेंट का। आप स्टोर करना चाहते हैं कि जस्ट इन टाइम यानी ठीक उचित समय पर ही आप पदार्थ डायरेक्ट दूसरी जगह से मंगाकर सप्लाई करते हैं ताकि स्टोरेज का जो खर्चा है उससे बचा जा सके, तो वो भी काम है। तो ये ग्यारह पॉइंट निकल करके आए हैं। तो बच्चों आप आसानी से पदार्थ प्रबंधन क्या होता है यदि प्रश्न पूछ लिया जाए तो आप इन्हीं शब्दों को मिलाकर के चार पांच लिख सकते हैं कि पदार्थ प्रबंधन किसी कंपनी या संगठन में ऐसा प्रबंधन होता है जिसमें पदार्थ को क्रय करके उस पदार्थ की प्लानिंग तथा नियंत्रण किया जाता है, सही समय पर आपूर्ति किया जाता है, भंडार प्रबंधन किया जाता है। ये सारे लिखते हुए चार पांच लिख दीजिए या फिर इसमें बाद लिख दी, फिर उसके बाद यही सेम टॉपिक कि पदार्थ प्रबंधन के प्रमुख कार्य निम्नांकित हैं। फिर वही पदार्थ क्रय करना, पदार्थ प्लानिंग तथा नियंत्रण, पदार्थ की आपूर्ति करना, भंडार प्रबंधन, पदार्थ हस्तांतरण, इन्वेंट्री कंट्रोल, मानकीकरण, सरलीकरण, मान विश्लेषण, पैकिंग तथा डिस्पैचिंग और उचित समय पर उस पदार्थ की सप्लाई करना, मतलब बाहर से डायरेक्ट मंगा दिया जाता है, उसको स्टोरेज करने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती है, जिसको जेआईटी कहते हैं। अलग कॉन्सेप्ट बताया नौवें चैप्टर में है, उसको डिटेल में हम पढ़ेंगे। अब ये फिर मैं कह रहा हूँ इन्वेंट्री जो नियंत्रण जो हम ऊपर बात कर रहे थे आ गया इन्वेंट्री कंट्रोल, या इसी को इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी कहते हैं। तो इन्वेंट्री अगर प्रबंधन आ जाए या इन्वेंट्री नियंत्रण, तो दोनों एक ही चीज़ है, उसमें परेशान नहीं होना है। तो इन्वेंट्री क्या है, ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सामग्री को उचित मात्रा में स्टोर करके रखा जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार सही समय पर सामग्री की आपूर्ति की जा सके। अब इन्वेंट्री क्या होती है बच्चों, एक सिंपल अपने घर से समझ लीजिए कि आप पर्याप्त मात्रा में घर में इतने सदस्य रहते हैं तो स्टॉक करके आप रखते हैं ना, अनाज रखते हैं, आटा रखते हैं, तेल रखते हैं, घी रखते हैं, शक्कर रखते हैं। तो अब आप सोचिए, लेकिन आप बहुत ज़्यादा भी नहीं खरीद सकते हैं। किसी का दो कमरे का या एक कमरे का घर है तो वो चीनी खरीदेगा तो एक किलो, दो किलो या आधा किलो खरीदेगा ना, कि एक बोरा खरीद के लग देगा। यदि वो एक बोरा खरीद लेगा तो जगह घेरेगा, उसका पैसे का वेस्टेज होगा, खराब होने का दिक्कत रहेगी, होगा कि नहीं। कम मात्रा में खरीदेगा तो उसके यहाँ मान लीजिए थोड़ा सा वो सौ ग्राम खरीद लाया, उसके यहाँ थोड़ी देर में चार दोस्त आ गए या चार रिश्तेदार आ गए, तो सौ ग्राम चीनी में कहाँ पूरा हो पाएगा। कहने का मतलब आप समझ रहे हैं ना। तो ऐसे स्टोर इन्वेंट्री रखा जाता है कि ना तो वो कमी होने पाए ज़रूरत के अनुसार और ना ही उसकी इतनी अधिकता रहे कि वो स्थान घेरे और उससे आगे के लिए नुकसान हो। तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट में क्या है बच्चों, ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सामग्री को हमेशा उचित मात्रा में कि ना तो शॉर्टेज यानी कमी होने पाए और ना उसकी अधिकता रहे कि बहुत मात्रा में वो कर लें। तो ये ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सामग्री को उचित मात्रा में, ये याद रखिएगा, स्टोर करके रखा जाता है, यानी भंडारण करके रखा जाता है। कंपनी के अंदर ही स्टोर होता है। स्टोर एक मान लीजिए कमरा होता है जहां सामग्री जो खरीदी जाती है वहीं पर उसको भंडारण करके रखा जाता है। फिर कंपनी में जिस डिपार्टमेंट को ज़रूरत होती है वहां से फिर उसको निर्गत किया जाता है, रजिस्टर में एंट्री करवा करवा करके ये इतना सामान उसको दिया, इतना उसको दिया, ये काम होता है। तो ताकि इसमें स्टोर करके रखा जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार सही समय पर सामग्री की आपूर्ति की जा सके। तो उसको स्टोर करके रखे रहते हैं और जहां ज़रूरत होती है उसी समय पर उसकी वो आपूर्ति कर देते हैं जिस डिपार्टमेंट को ज़रूरत होती है। अब ये किसी भी कंपनी में सामग्री की उचित मात्रा रखना आवश्यक होता है। क्यों? अभी मैंने बताया ना, घर का उदाहरण दिया, यदि सामग्री की कमी हो जाएगी तो उत्पादन ठप हो जाएगा। घर में आपने जरा सा पचास ग्राम चीनी रखे हैं, सौ ग्राम चीनी रखे हैं, चार रिश्तेदार आ जाएं तो ना चाय बना पाओगे ना कॉफ़ी, बेइज्जती हो जाएगी। फिर अचानक भागोगे दुकान से लेने के लिए, किसी को भेजोगे, होता है नहीं। तो कमी भी ना होने पर इतना कि चार रिश्तेदार अचानक आ जाएं तो आप उनको चाय बनाकर पिला सको, भागना बाजार में ना पड़े, चाय की बत्ती पर्याप्त मात्रा में रहे। लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं रख लेना है कि चीनी का पता चले एक बोरा रख लिया, घर में रखने को जगह भी नहीं है और आप रखे हुए हो, पता चले पानी बरस जाए तो ख़राब हो जाए, कोई और दिक्कत हो जाए। तो ज़्यादा मात्रा में स्टोर करेंगे तो अनावश्यक रूप से खर्च होगा, जगह घेरेगी, सामान ख़राब हो सकता है, स्थान घेरेगा इत्यादि, ये सब कारण है। तो आप समझ गए कि इन्वेंट्री कंट्रोल क्यों ज़रूरी है। उचित मात्रा में सामग्री को स्टोर रखना बहुत ज़रूरी है। उचित मात्रा का समझ गए, ना कमी और ना उसकी अधिकता। कमी होगी तो क्या हो जाएगा, अधिकता होगी तो क्या हो जाएगा, दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो गए। आगे बढ़ते हैं, इन्वेंट्री नियंत्रण की तकनीक है, ये परीक्षाओं में बहुत पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट लग रहा है। एबीसी विश्लेषण, मितव्ययी आदेश मात्रा की तकनीक। इन्वेंट्री नियंत्रण के अंतर्गत दो तकनीकें आती हैं, दो प्रमुख तकनीकें हैं। पहला कहलाता है, सिलेबस में ऊपर लिखा था ना एबीसी विश्लेषण, abc analysis क्या होता है। दूसरा लिखा था मितव्ययी आदेश मात्रा, EOQ शॉर्ट में लिखा था, ये नहीं लिखा था। EOQ का full form economic order quantity होती है और इसी को हिंदी में कहते हैं मितव्ययी आदेश मात्रा। तो ये बच्चों दोनों की दोनों क्या है, इन्वेंट्री जो मैनेजमेंट है या इन्वेंट्री कंट्रोल है उसकी दो तकनीकें हैं, abc analysis और दूसरा EOQ। तो एक एक करके पढ़ लेते हैं। एबीसी विश्लेषण या abc analysis क्या है, इसको एबीसी बिल्कुल आसान है, आप सोच भी नहीं सकते कितना आसान। एबीसी विश्लेषण तो इतना तो क्लियर है, चूंकि इन्वेंट्री नियंत्रण की तकनीक है, तो इन्वेंट्री नियंत्रण की इस तकनीक में सामग्री को उनके मूल्य एवं महत्व के आधार पर ए, बी तथा सी तीन वर्गों में वर्गीकृत कर दिया जाता है। बिल्कुल सिंपल है, नाम से पता चल रहा है abc analysis. तो इसमें क्या किया जाता है, किसी भी कंपनी में इन्वेंट्री नियंत्रण यानी जो सामग्री आई, ठीक है बच्चों, तो उसके मूल्य के आधार पर यानी उसकी कीमत क्या है और उसका जो महत्व यानी इंपॉर्टेंस क्या है उसके आधार पर तीन वर्गों में सामग्री को बांट दिया जाता है। एक वर्ग होता है कहलाता है ए, दूसरा वर्ग बी और तीसरा वर्ग सी। सिंपल, तो उसको कहते हैं हम abc analysis. तो ए वर्ग में होता क्या है इसको समझ लीजिए, बी में क्या होता है, सी में क्या होता है।
तो जो ए वर्ग होता है, कैटेगरी ए होती है, उसमें सबसे मूल्यवान सामग्री को रखा जाता है। यानी ए कैटेगरी में आपने जो अलग से एक सामान अलग किया तो किसको आप रखेंगे उसमें, जो सबसे मूल्यवान और कीमती सामग्री होगी उसको रखेंगे। और दूसरा, सबसे अधिक इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता इसमें होती है, क्योंकि सबसे मूल्यवान सामग्री है और तो उसका निश्चित तौर पर महत्व भी ज़्यादा होगा, तो इसमें सबसे अधिक इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता पड़ती है ए कैटेगरी में या ए वर्ग में। ए बी सी बताया ना आपको, ए में क्या आएगा, सबसे मूल्यवान सामग्री को रखा जाता है और इसी में सबसे अधिक इन्वेंट्री नियंत्रण की यानी इन्वेंट्री कंट्रोल की आवश्यकता पड़ती है। अब आते हैं बी कैटेगरी में, तो बी कैटेगरी क्या होता है, मध्यम होता है, ए और सी के बीच में बी है तो इसमें मध्यम शब्द का प्रयोग कर लेना, तो मध्यम मूल्य की सामग्री को इसमें बी कैटेगरी में रखा जाता है और इसमें मध्यम इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता होती है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तीसरा आ जाइए सी वर्ग यानी कैटेगरी सी, इसमें न्यूनतम मूल्य की सामग्री को रखा जाता है जो सबसे सस्ती होती है और उसकी बहुत ज़्यादा इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता नहीं होती, यानी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो जाए तो चल जाता है, ज़्यादा उसमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं होती है। इस तरीके की चीज़ें सी वर्ग में यानी कैटेगरी सी में आती हैं। तो ये कैटेगरी में बांटने से क्या होता है कि वहाँ पर जो स्टोर मैनेजमेंट है उसमें बड़ी सहायता मिलती है और सामान और चीज़ों को निर्गत करने में, उनकी व्यवस्था देखने में बड़ी सहायता मिलती है। तो बच्चों समझ गए एबीसी विश्लेषण क्या होता है। एबीसी क्या है, एबीसी में हम क्या करते हैं, जो भी सामग्री आती है उसको हम तीन कैटेगरी में बांट देते हैं। तो इन्वेंट्री नियंत्रण की इस तकनीक में पता है कि इन्वेंट्री नियंत्रण की एक तकनीक है, चाहे इसे लिख दीजिए कि यह इन्वेंट्री नियंत्रण की एक तकनीक है। इसमें सामग्री को उनके मूल्य एवं महत्व के आधार पर ए, बी तथा सी तीन वर्गों में वर्गीकृत कर दिया जाता है। फिर ए कैटेगरी क्या होती है मैंने बता दिया, सबसे मूल्यवान और सबसे अधिक इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता। बी कैटेगरी क्या है, सब मध्यम मूल्य और मध्यम इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता। सी कैटेगरी क्या है, न्यूनतम मूल्य और न्यूनतम इन्वेंट्री नियंत्रण की आवश्यकता। हो गया। अब ये दूसरा देख लीजिए, इसकी दूसरी तकनीक मितव्ययी आदेश मात्रा की तकनीक। इसको EOQ सिर्फ पूछता है परीक्षा में। कई बार क्या होता है, EOQ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, उसमें सिर्फ लिख दिया EOQ, या उसका फुल फॉर्म भी लिख सकता है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी हो सकता है इतना लिख दे। कई बार इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी को हिंदी में भी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी ही लिखा रहता है। तो इसको हिंदी में अगर हम जैसे कह सकते हैं, इकोनॉमिक का मतलब मितव्ययी, ऑर्डर मतलब आदेश और क्वांटिटी मतलब मात्रा, तो मितव्ययी आदेश मात्रा इसको कहा जाता है। तो EOQ का फुल फॉर्म समझ गए आप, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, ये पता होना चाहिए आपको, क्योंकि सिर्फ EOQ भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। मितव्ययी आदेश मात्रा इसको हिंदी में कहते हैं। अब इससे आपको नाम से नहीं पता चल रहा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, यानी ये सामग्री की आदर्श मात्रा है जो किसी कंपनी को ऑर्डर करनी चाहिए जिससे इन्वेंट्री लागत न्यूनतम रहे।
अब ये बात आ रही थी ना, जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि कितनी इन्वेंट्री रखना चाहिए, यानी कितनी सामग्री को स्टोर करके रखना चाहिए, ना तो कम होने पाए ना ज़्यादा होने पाए। अब इसका निश्चय कैसे होगा कि कम है कि ज़्यादा है, तो वो EOQ से पता चल जाएगा। यानी EOQ क्या है, सामग्री की आदर्श मात्रा है जो किसी कंपनी को ऑर्डर करनी चाहिए जिससे इन्वेंट्री लागत न्यूनतम बनी रहे। मैंने बताया इन्वेंट्री लागत जब अनावश्यक आप खरीद करके भर लोगे तो स्टोर करने में उसको दुनिया भर का बताया तो नुकसान हो जाएगा और इतना सारा तो इन्वेंट्री लागत बहुत बढ़ जाएगी उसको हैंडल करने में। तो आदर्श एक ऑप्टिमम क्वांटिटी बनाए रखना बहुत जरूरी है, उसी को कहते हैं EOQ। तो सामग्री की एक आदर्श मात्रा है जो किसी कंपनी को ऑर्डर करनी चाहिए जिससे इन्वेंट्री लागत न्यूनतम रहे। दूसरे शब्दों में हम कहें तो EOQ क्या है, एक तरह का सूत्र है। एक बताया ना कि निकालने का तरीका है कि कितनी होनी चाहिए इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो ये एक सूत्र है। तो EOQ एक सूत्र है जिससे सामग्री की मितव्ययी आदेश मात्रा ज्ञात की जाती है। लो इसी में लिखा था। तो सिर्फ क्या याद रखना, EOQ क्या है, EOQ एक सूत्र है जिससे सामग्री की मितव्ययी आदेश मात्रा ज्ञात की जा सकती है किसी भी कंपनी के लिए। यानी कोई भी कंपनी EOQ का सूत्र लगा करके निकाल सकता है कि हमको इस सामग्री की इतनी क्वांटिटी ऑर्डर करके मंगा करके अपने पास स्टोर में रखना है। अब वो सूत्र क्या है, सूत्र आप देख लीजिए, बिल्कुल सिंपल सा है, उसको अंग्रेजी में याद कर लीजिए। EOQ बराबर अंडर रूट के अंदर पूरा ये अंडर रूट है, ऊपर है टू एच डी, दो का गुणा है एस इंटू डी और बटे में एच है। ठीक है बच्चों, तो ये सब पूरा क्या है, अंडर रूट के अंदर है। तो EOQ क्या है, एक सूत्र है जिससे सामग्री की मितव्ययी आदेश मात्रा ज्ञात की जाती है। तो EOQ बराबर अंडर रूट के अंदर टू एच डी बटे एच, दो तीन बार बोलेंगे उसको लिख के देख लेंगे तो याद हो जाएगा। तो टू तो टू है संख्या है, एस बात कर लेते हैं सेटअप लागत है, डी आपकी मांग दर है, मांग दर का मतलब डिमांड रेट, और एच है होल्डिंग कॉस्ट। तो यदि ये तीनों चीज़ पता है तो यहाँ रख देंगे तो आपकी EOQ निकल करके आ जाएगी और कोई भी कंपनी फिर उसी हिसाब से ऑर्डर कर लेगी। अब इसी में बच्चों था मटेरियल प्रबंधन के बाद भंडार प्रबंधन यानी स्टोर मैनेजमेंट। तो स्टोर मैंने बताया कि कमरा होता है किसी भी कंपनी में, बड़ा सा या स्थान होता है हमें कहना चाहिए, वहाँ पर सामग्री को स्टोर करके रखा जाता है। जो सामग्री बाहर से खरीदी जाती है उसको वहाँ पर भंडारण किया जाता है और ज़रूरत के हिसाब से फिर दूसरे डिपार्टमेंट को निर्गत किया जाता है या वहाँ भेज दिया जाता है, यानी उसकी सप्लाई कर दी जाती है। तो भंडार क्या है, स्टोर किसी कंपनी में ऐसा स्थान जहाँ सामग्री को सुरक्षित रखा जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार उसका प्रयोग किया जा सके। <clears throat> अब भंडार प्रबंधन के कार्यों को समझ लेते हैं। तो फंक्शंस ऑफ स्टोर मैनेजमेंट नाम से ही समझ में आ जा रहा है, एक तो सामग्री को सुरक्षित रखना, आवश्यकता अनुसार सामग्री की आपूर्ति करते रहना। भाई जब रखे हैं तो उसकी समय पर जो मांगेगा, जहाँ से मांग आएगी वहाँ पर भेजा भी जाएगा। तीसरा, सामग्री का सुरक्षित हस्तांतरण, ये भी जिम्मेदारी उसकी होती है। हस्तांतरण का बताया ना, सामग्री मतलब सामग्री को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना, यानी उसकी जिम्मेदारी है कि स्टोर से निकाल करके जहां दूसरे डिपार्टमेंट पर भेजना है वहां सुरक्षित वो सामान पहुंचे। भंडारण की लागत न्यूनतम रहे, भंडारण का कौन सा तरीका अपनाएं कि लागत न्यूनतम रहे, अनावश्यक वेस्टेज ना होने पाए, ये भी बहुत ज़रूरी है। पांचवा है चोरी है, आग लगना, जोखिमों से सामग्री को बचाना। अब स्टोर कई जगह के बहुत बड़ी कंपनी, बहुत बड़ा स्टोर होता है, बड़ी संख्या में सामग्री होती है, पता चले कोई चोरी किए ले रहा है, पता चले शॉर्ट सर्किट से आग लग जाए, किसी अन्य कारणों से आग लग जाए, कुछ और पानी बरसे, पता चले रिसाव हो जाए, सामग्री खराब हो जाए। तो इस तरीके के जोखिम होते हैं, उनसे सामग्री को बचाना भी स्टोर मैनेजमेंट का एक पार्ट है, बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। छठा है ओवर स्टॉकिंग तथा अंडर स्टॉकिंग को रोक। स्टॉक मतलब बताया ना, भंडार मतलब सामग्रियों का ढेर। ओवर स्टॉकिंग मतलब बहुत बड़ी संख्या में नहीं मंगा के रख लेना है। अंडर स्टॉकिंग मतलब बहुत कम संख्या में भी या कम मात्रा में नहीं मंगा के रख लेना है कि ख़त्म हो जाए, प्रोडक्शन वाले मांग रहे हैं सामान, आपके पास है ही नहीं स्टोर में, ख़त्म हो गया तो वो अंडर स्टॉकिंग हो गई। ओवर स्टॉकिंग की भरी पड़ी है, कोई मांग ही नहीं रहा है, फिर भी आपने भर के उसको रख लिया है, तो ये ओवर स्टॉकिंग हो गई। तो ये भी नहीं होना चाहिए, इसको रोकना है। और सातवां क्या है, स्टोर का प्रभावी उपयोग सुनिश्चित करना। स्टोर का प्रभावी उपयोग यानी जो स्टोर का जो स्थान है उसका सही सदुपयोग हो और उसका जो उपयोग है वो सुनिश्चित करना भी उसका महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, कार्य है। तो ये कार्य अगर आपको पता है तो अगर आप वो पूछे कि इसके उद्देश्य बताइए स्टोर मैनेजमेंट के, तो इन्हीं को आप उद्देश्यों के रूप में बदल कर लिख सकते हैं कि स्टोर मैनेजमेंट के या भंडार प्रबंधन के प्रमुख कार्य निम्नांकित हैं, यही सारे साथ। तो यही कार्य हैं, यही उद्देश्यों में बदल जाएंगे, यही उसकी परिभाषा में जुड़ जाएंगे, यानी शब्द बिल्कुल सेम है और वही चीज़ें फिर बार-बार आप किसी भी तरह से लिख सकते हैं, चाहे घुमाकर आप जैसे पूछ ले आप उसको लिख सकते हैं। तीसरे सेक्शन की तरफ आ गए, दूसरा खत्म हो गया। तीसरे तरफ आ गए हम मार्केटिंग एंड सेल्स में, और इसके बारे में सारा चीज़ है। मार्केटिंग मतलब उत्पाद बन गया, अब उसको बाजार में बेचना है, उसकी मार्केटिंग करना है, उसका बिक्री करना है, इससे रिलेटेड अब आ गए हम। तो विपणन यानी मार्केटिंग को हिंदी में कहते हैं विपणन। तो ये क्या है, विपणन क्या है, ऐसी प्रक्रिया जो कंपनी अपने उत्पाद या सेवा की बिक्री को बढ़ाने के लिए अपनाती है। भाई विपणन उसको मार्केटिंग करना पड़ेगी ना, ऑनलाइन मार्केटिंग आजकल होती है, ऑफलाइन मार्केटिंग होती है। तो ऐसी प्रक्रिया जो कंपनी अपने उत्पाद या सेवा की बिक्री को बढ़ाने के लिए अपनाती है वही कहलाती है मार्केटिंग। तो विपणन के कार्य यानी फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग हम देख लेते हैं क्या क्या उसके कार्य हैं। मार्केटिंग डिपार्टमेंट होता है या मार्केटिंग मैनेजमेंट के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो ये जो उत्पाद या सेवा है, आप समझ गए कि उसकी मार्केटिंग करना है तो उत्पाद की तो मार्केटिंग होती है। जैसे ऑनलाइन मार्केटिंग की जाती है तो उसमें क्या होता है, उत्पाद को प्रोत्साहित किया जाता है, बढ़ावा दिया जाता है, ये खरीदो, ये इसके अच्छे गुण हैं। तो इसमें क्या होता है, मार्केटिंग में उत्पाद या सेवा को प्रमोट किया जाता है, उसकी बिक्री को बढ़ावा दिया जाता है, उसका मूल्य निर्धारित करना, ये भी मार्केटिंग की एक स्ट्रेटजी होती है। वितरण करना, कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, कहाँ सप्लाई किया जाए, उसका प्रचार प्रसार करना और फाइनेंस करना ज़रूरत पड़ने पे, ये सारी चीज़ें जो आती हैं वो आती हैं आपका विपणन यानी मार्केटिंग के अंतर्गत। तो मार्केटिंग के अंतर्गत क्या किया जाए तो उत्पाद या सेवा को प्रमोट किया जाता है, उसकी बिक्री को बढ़ाना, उसके मूल्य को निर्धारित करना, उसका वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन करना, प्रचार प्रसार करना और फाइनेंस करना, ये कुछ कार्य हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं। बाकी एक लंबी लिस्ट भी हो सकती है और उसमें चाहें तो आप जोड़ सकते हैं। तो ये आप आसानी से समझ सकते हैं। अब बात आती है सेल्स डिपार्टमेंट की बात आ जाए तो बताया ना मार्केटिंग एंड सेल्स। अब ये सेल्स यानी बिक्री, इसको सेल्स को हिंदी में कहते हैं विक्रय या बिक्री कहते हैं। तो विक्रय या बिक्री विभाग के प्रमुख कार्य निम्न, नाम से ही पता चल रहा है, यानी जो उत्पाद है बन गया उसको बिक्री करना है, बाजार में बेचना है, तो उसके क्या क्या कार्य होंगे बिक्री यानी सेल्स मैनेजमेंट के या सेल्स डिपार्टमेंट के। तो उत्पाद या सेवा, अगर कोई उत्पाद बना रहे हैं तो ठीक है, कई कंपनी सेवा भी देती हैं, सर्विस प्रोवाइड करती हैं ना, इसलिए उत्पाद ऑब्लिक सेवा लिखा है या उत्पाद या सेवा। तो आप समझ गए ना कि यानी उत्पाद या तो आप बाजार में बेच रहे हैं, अपनी सेवा के लिए भी कई लोग वो करते हैं, मार्केटिंग करते हैं। जैसे जिम है वो सेवा देते हैं तो जिम का कई बार प्रचार प्रसार लोग करते हैं, उसको भी तो बेच ही रहे हैं ताकि लोग खरीदें। तो उसके लिए बाजार ढूंढना यानी मार्केट रिसर्च, यानी आपने जो उत्पाद बनाया है तो उसको कहाँ बेचेंगे उसके रिसर्च करना पड़ती है। विज्ञापन देना, एडवर्टाइजिंग को कैसे विज्ञापन देंगे, न्यूज़पेपर के थ्रू, न्यूज़ चैनल के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू, और भी बहुत सारे आजकल पर्चे बंटवाएंगे, ये सारा तरीका। बिक्री हेतु पत्राचार करना यानी सेल्स करस्पॉन्डेंस बोलते हैं, यानी बिक्री के लिए विभिन्न माध्यमों को पत्र लिखा जाता है, कहा जाता है कि आप हमारा देखिए प्रोडक्ट है बहुत अच्छा है, इसको प्रमोट करिए, लोगों के साथ गठबंधन किया जाता है, इस तरीके की चीज़ें आती है। विक्रय बिक्री करना ये तो है ही है इसका महत्वपूर्ण सेल्स। बिक्री उपरांत सेवा, कई बार जो कस्टमर्स होते हैं बिक्री उपरांत सेवा की आपका ख़राब हो जाएगा तो घर आके ठीक करेंगे, या आप यहाँ दे जाइएगा हम नया आपको कर देंगे। तो बिक्री उपरांत सेवा ये इसी का सेल्स डिपार्टमेंट का काम है, आफ्टर सेल्स सर्विस जिसको कहते हैं। उपभोक्ताओं से अच्छे संबंध स्थापित करना ये भी इसका एक हिस्सा है। और पैकेजिंग यानी पैक करके ही मार्केट में भेजा जाता है, तो वो भी सेल्स डिपार्टमेंट या सेल्स मैनेजमेंट में ही आता है। इसी में एक महत्वपूर्ण टर्म है जो आता है, आपको याद रख लेना है, कहते हैं प्रमोशन मिक्स। तो समझ गए होंगे प्रमोशन से ही रिलेटेड है प्रमोशन मिक्स। तो किसी उत्पाद या सेवा की बिक्री को बढ़ाने के लिए निम्नांकित चार पी एस, चार मतलब चार हैं, पी एस मतलब पी से प्रारंभ होने वाले शब्द, तो ये चार शब्द हैं, इनका जो मिश्रण है वो कहलाता है प्रमोशन मिक्स। आप समझ रहे हैं, मिक्स मतलब चार चीज़ों को मिक्स कर दिया गया आपस में प्रमोशन को बढ़ाने के लिए। तो चार पी एस कौन कौन से हैं? पी से प्राइस यानी मूल, पी से प्रोडक्ट, पी से प्रमोशन और पी से प्लेस। ये सारी चीज़ें जो ऐसी हैं जो किसी भी उत्पाद के को बिक्री के लिए या मार्केटिंग के लिए फोर पी एस के नाम से जानी जाती हैं और इसको कहते हैं प्रमोशन मिक्स। क्या क्या है बच्चों? प्राइस यानी मूल, पी से प्राइस, प्रोडक्ट, प्रमोशन और प्लेस, ये चार चीज़ें हैं। इनका जो मिश्रण है वो कहलाता है यानी कॉम्बिनेशन, उसको कहते हैं प्रमोशन मिक्स। ठीक है बच्चों, अब है हम बात कर लेते हैं, तीसरा हमारा सेक्शन खत्म हो गया, चौथा और लास्ट सेक्शन इस चैप्टर का है financial management. इसके इंट्रोडक्शन, फंक्शन, नॉलेज ऑफ ये डिफरेंट टाइप्स के जो टैक्स होते हैं, तो ये भी हम जल्दी से समझ लेते हैं इसको। फिर अब आ जाइए वित्तीय प्रबंधन, अंग्रेजी में कहते हैं financial management. आपने फाइनेंस मिनिस्टर यानी वित्त मंत्री का नाम जरूर सुना होगा, तो वित्त का आप समझ गए होंगे, पूंजी, धन, पैसा, इससे रिलेटेड है कुछ प्रबंधन, ये आपके माइंड में आ गया होगा। तो वित्तीय प्रबंधन मतलब कोई भी संगठन है या कोई कंपनी है, संगठन का मतलब ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी कह लीजिए, में पैसे या धन संपूर्ण व्यवस्था को वित्तीय प्रबंधन कहते हैं। तो इसमें पैसे या धन की जहां बात आती है, उसकी व्यवस्था की बात आती है, प्रबंधन की बात आती है, तो उसको पूरा कहते हैं वित्तीय प्रबंधन। और ये किसी भी कंपनी में महत्वपूर्ण होता है। भाई बेटा, आप वित्तीय प्रबंधन किए, आप उसमें सक्सेस हो ही नहीं सकते हैं, कोई कंपनी सक्सेस नहीं हो हो सकती है और ना कोई देश सक्सेस हो सकता है। सब किस पर डिपेंड कर रहा है? फाइनेंस पर। तो ये जो financial management है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कंपनी के लिए। तो इसमें किसी संगठन में पैसे या धन की, इसमें लिख लीजिए धन की संपूर्ण व्यवस्था को वित्तीय प्रबंधन कहते हैं। अब धन से रिलेटेड कौन-कौन सी व्यवस्थाएं या पैसे से रिलेटेड, पूंजी से रिलेटेड कौन-कौन सी व्यवस्थाएं आती हैं, इसको हम देख लेते हैं। तो वित्तीय प्रबंधन के अंतर्गत बताया ना, परिभाषा में सिर्फ उतना ना लिख के ये जो कार में पॉइंट बता रहा हूं इनको जोड़ते हुए आपको लिख करके परिभाषा भी लिख देनी है। तो वित्तीय प्रबंधन के कार्य क्या क्या है? एक तो बजट तैयार करना, लिख देना है, वित्तीय प्रबंधन के प्रमुख कार्य निम्नांकित हैं। बजट तैयार करना, प्रॉफिट को अधिकतम करना, ये किसके अंतर्गत आता है? वित्तीय प्रबंधन। यानी उनको पैसे की बात जहां जहां आएगी, यानी प्रॉफिट को बढ़ाना का मतलब पैसा चाहिए ना, कंपनी को पैसा कमाना है, तो प्रॉफिट को अधिकतम करना, मैक्सिमम करना, ये किसकी जिम्मेदारी है? ये जिम्मेदारी है आपकी वित्तीय प्रबंधन की या फिर financial management की। तो बजट तैयार करना यानी आय व्यय को, आय व्यय का ब्यौरा रखना, प्रॉफिट को अधिकतम करना, नकदी का रखना, नकदी मतलब नगद पैसा जो होते हैं, गड्डियां रखी हुई हैं तो कैसे उनका रख रखाव किया जाए, कहाँ रखना है, धन का सही उपयोग करना, जो भी पूंजी उपलब्ध है, धन उपलब्ध है, उसका सही उपयोग कहाँ लगाया जाए कि कंपनी को बेनिफिट हो ज़्यादा। धन की व्यवस्था करना मतलब ज़रूरत पड़ने पे धन कहाँ से आएगा, हमको लेना पड़ेगा, तो लोन से संबंधित है कि लोन कहाँ से लेंगे, किस तरह से लेंगे, वित्तीय प्लानिंग करना और उसका पूर्वानुमान लगाना, ये चीज़ें महत्वपूर्ण है। छः की छः चीज़ें जो आती हैं आपकी financial management को और इसको परिभाषित करती हैं। तो लिख सकते हैं आप किसी भी कंपनी या संगठन में वित्तीय प्रबंधन ऐसा प्रबंधन है जो बजट तैयार करने, प्रॉफिट को अधिकतम करने, नकदी के रखरखाव, धन के सही उपयोग, धन की व्यवस्था इत्यादि से संबंधित है और इसमें वित्तीय प्लानिंग तथा पूर्वानुमान भी किया जाता है। तो ये आपको बच्चों क्या करना है, लिखना है और इसको पूरा का पूरा उसी को परिभाषित कर देना है। यही इसके क्या हो गए, आपके प्रमुख कार्य हो गए और यही आपके उद्देश्य भी हो गए। तो ये हो गए छः पॉइंट्स। अब इसमें बताया ना कि इसमें और भी चीज़ें दी हैं, तो इसमें अगर आपको मैंने कार्य लिखा दिए हैं तो पॉइंट सब यही हैं। उद्देश्य पूछें तो आपका यही हो जाएगा, परिभाषा पूछें तो इन्हीं सब पॉइंट्स को जोड़ करके लिख देना है कि किसी भी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन का ऐसा प्रबंधन जिसमें ये ये चीज़ें सम्मिलित होती हैं। तो कोई भी अब इससे कोई भी प्रश्न आपसे पूछ लिया जाएगा वित्तीय प्रबंध से, प्रबंधन से, आप उसको लिखने में सक्षम हो पाएंगे। अब मैं बताया ना कॉन्सेप्ट है छोटे छोटे जो डिफरेंट टाइप टैक्स होते हैं जिनके नाम आप सुनते रहते हैं, उसके बारे में जानना। तो ये सबसे पहला है आयकर, इसको कहते हैं इनकम टैक्स। इनकम माने आय, टैक्स माने कर। तो ये आयकर क्या होता है, तो नाम से ही पता चल रहा है कोई व्यक्ति यदि पैसा कमा रहा है, चाहे नौकरी कर रहा हो सरकारी, प्राइवेट या कोई संगठन है जो इनकम कर रहा है, यानी जिसकी भी इनकम हो रही है तो उस पर जो टैक्स लगता है वो प्रतिवर्ष दिया जाता है, वो कहलाता है इनकम टैक्स। और ये टैक्स भारत सरकार को जाता है। तो ठीक है बच्चों, किसी व्यक्ति या संगठन द्वारा अपनी टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम को कहते हैं कर योग्य आय। ये नहीं कि हर व्यक्ति को देना है, कोई साल भर में पचास हज़ार कमा रहा है तो वो उसको इनकम टैक्स नहीं देना है। तो छूट कितने तक रहती है वो भी मैं अभी आगे बताऊंगा। तो बताया ना, इसलिए कहते हैं टैक्सेबल इनकम पर उसको इनकम टैक्स देनी है। तो किसी व्यक्ति या संगठन द्वारा अपनी टैक्सेबल इनकम यानी कर योग्य आय पर प्रतिवर्ष दिया जाने वाला टैक्स आयकर या इनकम टैक्स कहलाता है। और ये जो इनकम टैक्स होता है ये भारत सरकार द्वारा लिया जाता है, यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो भारत सरकार के अधीन है उसको ये टैक्स जाता है। आप स्लैब की बात कर लेते हैं कि कितने में कोई आदमी पता चले एक लाख रुपए साल भर का कमा रहा है तो क्या उसको इनकम टैक्स देना पड़ता है, ये महत्वपूर्ण चीज़ है ना। तो इसमें इस समय दो रिजीम चल रहे हैं, दो यानी प्लान आप कह सकते हैं, पुराना प्लान और एक है नया प्लान। इसमें देखिए ढाई लाख तक यदि कोई आदमी कमा रहा है, किसी की टैक्सेबल इनकम या कर आय, कर योग जो आय है टैक्सेबल इनकम है, ठीक है बच्चों, वो ढाई लाख तक है तो उसको इनकम टैक्स कितना देना है, निल यानी जीरो। दो नया वाला स्लैब में वो जाएगा, अगर दोनों में से कोई एक आदमी चूज कर सकता है, नया या पुराना। नए में भी ढाई लाख तक जीरो देना है, यानी कोई इनकम टैक्स उसको पे नहीं करना है। यानी सपोज करिए कोई कर्मचारी है, चाहे वो प्राइवेट नौकरी कर रहा हो चाहे सरकारी या कुछ भी ऐसा कर रहा हो, उसकी इनकम टैक्सेबल इनकम ढाई लाख रुपए तक है, उससे कम है तो उसको एक रुपये भी इनकम टैक्स नहीं देना है, यानी उसका जीरो रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं कोई कर्मचारी है जिसकी इनकम ढाई लाख से अधिक है और पाँच लाख तक है, ठीक है बच्चों। जैसे सपोज करिए उस किसी की इनकम चार लाख है तो ढाई लाख तक कुछ नहीं देना है, चार लाख में कितना अंतर रह गया, डेढ़ लाख और, तो डेढ़ लाख का उसको पाँच परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो पाँच परसेंट ढाई लाख से ऊपर और पाँच लाख तक उसको पाँच परसेंट देना है, यानी जो बाकी का जो ढाई लाख है, अगर उसकी पाँच लाख इनकम है किसी व्यक्ति की, तो उसको ढाई लाख पर टैक्स देना रहेगा। कितना? पाँच परसेंट। ठीक है बच्चों, यही नए वाले रिजीम में भी है। अब आगे बढ़ते हैं, यदि किसी की पाँच लाख से ऊपर है, दस लाख के बीच में है, तो उसको कितना देना पड़ेगा? पाँच लाख के ऊपर उसको बीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तो ढाई लाख से ऊपर पाँच लाख तक बारह हज़ार पाँच सौ हुआ पाँच परसेंट, और पाँच लाख से ऊपर बीस परसेंट, जितनी इनकम होगी उतना बीस परसेंट फिर जोड़ करके उसको इनकम टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये बच्चों इनकम टैक्स का तरीका है। इस तरह इसी तरह से टेबल बनी होती है। ये सिर्फ उदाहरण के लिए मैंने आपको बता दिया है। एक या दो आप लाइन याद कर लीजिए, बस उतना बहुत है। याद क्या करना है, समझ ही तो लेना है, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, और बस एक आप आसानी से लिख सकते हैं उसको। अब दूसरी हम बात कर लेते हैं बिक्री कर, इसको कहते हैं सेल्स टैक्स। सेल्स मतलब नाम से ही समझ में आ रहा है, कोई उत्पाद आप बेच रहे हैं या कोई सेवा आप बेच रहे हैं तो उस पर जो टैक्स लगता है बिक्री करने पर, तो बिक्री कर कहते हैं। सेल्स टैक्स एक अप्रत्यक्ष कर है। अब लग वो कहा तो ये जाता है कि जो भाई बेच रहा है वो दे रहा है, लेकिन वो नहीं दे रहा है ना, दे तो कस्टमर रहा है। मान लीजिए आप कोई सामान खरीद रहे हैं, मैं कोई सामान खरीद रहा हूँ, तो दुकानदार तो हमसे जोड़ के टैक्स ले रहा है, और इसलिए उसको करें अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट कॉस्ट, यानी दे कोई और रहा है लेकिन लिया किससे जा रहा है, कस्टमर से, अप्रत्यक्ष रूप से। तो ये बिक्री कर क्या है, सेल्स टैक्स एक अप्रत्यक्ष कर है जो वस्तुओं और सेवाओं की बिक्री पर लगाया जाता है। तो नाम से ही पता चल रहा है कि वस्तुओं और सेवाओं की बिक्री पर लगाया जाने वाला टैक्स सेल्स टैक्स कहलाता है। सिंपल सी बात है। अब इसमें थोड़ा आगे और देख लेते हैं। तो दुकानदार सामान की जो बिक्री करता था, ये पहले चलता था, अब करता था इसलिए लिखा है क्योंकि अब इसकी जगह जी जीएसटी आ गया है, जो आपने सुना भी होगा और आगे हम इसमें पढ़ेंगे भी। तो जो बिक्री करता था उस पर ग्राहक से बिक्री कर लेता था, यानी सेल्स टैक्स वसूलता था और उसको सरकार के खजाने में जमा करवाता था। अब इसकी जगह क्या ले लिया है, जीएसटी, यानी अब ये कर ज़्यादा नहीं लिया जाता है, मतलब बंद कर दिया गया है सेल्स टैक्स, और इसकी जगह में क्या लग गया, जीएसटी। नाम बदल गया, उसको नया एक कानून आ गया जीएसटी, आप लोगों ने नाम सुना होगा। तो बिक्री कर, लेकिन समझ में हमको पता होना चाहिए कि बिक्री कर आखिर क्या होता था। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से दुकानदार सेल्स टैक्स वसूल करके सरकार के खजाने में जमा करता था। अब जो नया रूप इसने जीएसटी जैसे अब आ गया है तो वो लिया जाता है। अब एक आता है महत्वपूर्ण उत्पाद शुल्क यानी एक्साइज ड्यूटी। तो उत्पाद शुल्क क्या होता है, उत्पाद शुल्क को एक्साइज ड्यूटी या एक्साइज टैक्स भी कहा जाता है। इसमें ड्यूटी लिखा है ना, आप सोच रहे होंगे टैक्स तो है नहीं है, तो इसी को एक्साइज टैक्स भी कहा जाता है, इसी को एक्साइज ड्यूटी भी बोलते हैं। उत्पाद शुल्क यानी उत्पाद जो बनाया जाता है, जैसे कोई चीज़ उत्पाद जब बनता है तो वहीं पर उस टैक्स को लगा दिया जाता है। जैसे आपका पेट्रोलियम पदार्थ हो गया, पेट्रोल डीजल हो गया, इस तरीके की चीज़ों में शराब हो गई, इसमें उत्पाद टैक्स यानी एक्साइज ड्यूटी लगती है।
तो इसको हम दे, देख लेते हैं। तो उत्पाद शुल्क को ही एक्साइज ड्यूटी या एक्साइज टैक्स कहा जाता है। तो यहाँ देखिए, देश के अंदर वस्तुओं के उत्पादन और उसकी बिक्री पर केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाने वाला टैक्स है। यह भी एक तरह का प्रत्यक्ष टैक्स है कि देती जैसे वो जो बेच रहा है, देता तो वो जमा तो वो कराता है, लेकिन लिया किससे जाता है, अल्टीमेटली कस्टमर से। तो इसमें क्या है, एक्साइज ड्यूटी को अब सेंट्रल वैल्यू एडेड टैक्स यानी सी ई एन, सेंट्रल वैट भी कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो किसी उत्पाद का निर्माता अपने उत्पाद पर लगाई जाने वाली एक्साइज ड्यूटी उस वस्तु पर लगाई जाने वाली बाकी टैक्स के साथ जोड़कर ग्राहकों से वसूलता है। क्या करता है, बाकी जो भी वो बेच रहा है उत्पादन, उसको जो टैक्स देना है वो उसमें जोड़ के किससे वसूलेगा, कस्टमर से, और फिर सजा सरकार के खजाने में जमा कर देगा। तो ये इसका तरीका है। तो आप प्रत्यक्ष कर इसलिए कह रहे हैं कि जमा कोई कर रहा है लेकिन वास्तव में लिया किससे जा रहा है, किसी अन्य व्यक्ति से, कस्टमर से। तो ये चीज़ है इसमें। तो जिसके बाद वह अपने उत्पाद पर जो ग्राहकों से वसूल की गई एक्साइज ड्यूटी है कि रकम को सरकार के पास जमा कर देता है। इससे सरकार को करोड़ों रुपए की आय होती है और वो आय कहाँ पर फिर लगाया जाता है, उसको विकास कार्यों में, सड़क बनवाने में, अन्य विकास कार्यों में। तो ये जो चीज़ है वो कहलाती है आपकी उत्पाद शुल्क या एक्साइज ड्यूटी। तो ये एक्साइज ड्यूटी जनरली किस पर लगाई जाती है, जैसे शराब हो गया, विशिष्ट कुछ उत्पाद होते हैं, पेट्रोलियम पदार्थ जैसे पेट्रोल डीजल हो गए इत्यादि, विशिष्ट वस्तुओं पर एक्साइज ड्यूटी लागू होती है। और central board of excise and custom, ये सी बी ई सी कहते हैं, ये पूरी क्या करता है, टैक्स वसूली प्रक्रिया का संचालन करता है। ठीक है बच्चों, तो ये पूरा आप समझ गए होंगे कि क्या चीज़ है ये। आप इसको अच्छे से एक बार और देख लीजिएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। उत्पाद शुल्क या एक्साइज ड्यूटी यानी उत्पादन पर, जैसे शराब और पेट्रोलियम पदार्थों के, उस पर ये टैक्स लगता है, लेकिन देता अल्टीमेटली कस्टमर है, इसलिए ये एक अप्रत्यक्ष टैक्स है। ये बड़ा महत्वपूर्ण है सीमा शुल्क यानी कस्टम ड्यूटी। आपने नाम सुना होगा कि विदेशों से कोई आदमी सोना लेकर के आ रहा था, उसको कस्टम वालों ने एयरपोर्ट पर पकड़ लिया। तो ये क्या है, मतलब ये बिल्कुल ए, सीमा शुल्क बिल्कुल नाम से ही पता चल रहा है कि देश की सीमा के बाहर से जो सामान आ रहा है तो उस पर जो टैक्स लगता है उसको कहते हैं कस्टम ड्यूटी या उसी को टैक्स भी बोलते हैं। तो जब भी किसी वस्तु को विदेश से मंगाया जाता है तो उस देश की सरकार उस वस्तु पर एक टैक्स लगाती है जिसे सीमा शुल्क या फिर कस्टम ड्यूटी कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये कस्टम ड्यूटी कहलाता है। आप बिल्कुल स्पष्ट समझ गए कि बाहर से या विदेश से जब कोई सामान आता है, मंगाया जाता है, तो उस पर एक टैक्स लग, लगाती है उस देश की सरकार, उसको कहते हैं कस्टम ड्यूटी या सीमा शुल्क। तो सीमा शुल्क के फायदे क्या हैं? अब मान लीजिए, सपोज करिए कोई बाहर से दूसरे देश में कोई चीज़ सस्ती मिलती है, जैसे सोना यहाँ मान लीजिए महंगा है, कई कंट्री ऐसे हैं वहाँ सोने सोना बड़ी संख्या में होता है तो सस्ता मिलता है, तो लोग वहाँ से खरीद लाएं और यहाँ पर बेचें या यूज करने लगें, तो यहाँ के सोने को कौन खरीदेगा, यहाँ के दुकानदारों को कौन खरीदेगा। इसीलिए ये एक्स्ट्रा वो लगा दिया जाता है टैक्स, ताकि उसकी कीमत बढ़ जाए और यहाँ का भी चलता रहे। तो ये देश की आर्थिक स्थिरता, नौकरी, पर्यावरण आदि को सुनिश्चित करता है। ये देश के अंदर और बाहर माल की आवाजाही पर भी नियंत्रण रखता है कि कौन सा सामान बाहर से अंदर आ रहा है देश में और देश से कौन सा बाहर जा रहा है। तो यह प्रतिबंधित वस्तुओं पर भी नज़र रखता है। जैसे बहुत सारे लोग जैसे नशे वगैरह का भी बाहर से लेकर के आते हैं, या प्रतिबंधित कोई चीज़ है, शराब है इस तरीके का, या कोई बताया ना ये सोना हीरा हो गया, बाहर कहीं सस्ते मिलते हैं, बहुत बड़ी क्वांटिटी में होते तो लोग उसको स्मगलिंग कर करके लाते हैं। तो ये प्रतिबंधित वस्तुओं पर नज़र भी रखता है, इसलिए इसको कहते हैं सीमा शुल्क या कस्टम ड्यूटी। अब आते हैं वैट, जो कि अब ख़त्म हो गया है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। वैट की जगह फिर कह रहा हूँ जीएसटी आजकल इस्तेमाल किया जाता है। तो वैट होता है वैल्यू एडेड टैक्स, हिंदी में कहते हैं मूल वर्धित कर। यह एक उपभोग कर, यानी जो उपभोग मतलब कंज्यूम करना, ये टैक्स है जो किसी भी मूल्य पर एक उत्पाद में जोड़ा जाता है। तो अब बताया ना, इसकी जगह जीएसटी ले ली है, तो वैट पहले लगता था, सौ रुपये का उत्पाद बेच रहे हैं तो उसमें वो वैट जोड़ करके कस्टमर से वसूलता था और जितना टैक्स वसूला वो सरकार के खाते में जमा कर देते थे जो विक्रेता होते थे। तो ये बस नाम पता पूरा रखिए और इसी को इसमें लिख लीजिए। जहाँ जहाँ जीएसटी आ रहा है कि अब इसकी जगह जीएसटी ने लिख दी है, तो जीएसटी आए तो लिखने लिखना है, नहीं इसके साथ में जीएसटी के बारे में भी आप लिख करके इसको और बढ़ा सकते हैं, बात को अपनी कह सकते हैं। तो वैट वैल्यू एडेड टैक्स है, बस ये याद रखिए। और यह एक उपभोग कर है, यानी उपभोग आप करेंगे किसी चीज़ का तो उस पर आपको देना रहता है, जो ये भी मूल्य पर एक वस्तु का जो मूल्य होता है उसमें जोड़ा जाता है। अब इसकी जगह जीएसटी ने ले ली है। तो अब जीएसटी पर ही बात करने जा रहे हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पता होना चाहिए क्योंकि यही इस समय चल रहा है। आपने न्यूज़पेपर में सुना भी होगा जीएसटी के छापे पड़ रहे हैं, व्यापारी दुकान बंद कर रहे हैं, भाग रहे हैं। कुछ दिन पहले बहुत ये सब न्यूज़पेपर में खबरें आया करती थी, टीवी में भी। जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स, जी फॉर गुड्स और S for services, T for tax. तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, हिंदी में कहते हैं वस्तु एवं सेवा कर। तो नाम पता चल रहा है, वस्तु से मतलब उत्पाद, कोई भी चीज़ या सामान, और सेवा मतलब सर्विस जो प्रोवाइड करती है कंपनी, जैसे कोई जिम दे रहा है, जैसे होटल हो गया तो वो सर्व कर रहे हैं, बैंक हो गए, और इस तरीके की बहुत सारी सेवाएं, जैसे कोई मसाज करवा रहा है तो ये सेवाएं होती हैं। तो वस्तु एवं सेवा कर, तो कोई भी आप इस तरीके के वस्तु खरीदेंगे या कोई सेवा कराएंगे तो उस पर भी टैक्स लगता है। तो बिल्कुल निश्चित है, शब्दों से ही समझ में आ रहा है कि वस्तु एवं सेवा कर, वस्तु एवं सेवा कर परिषद है जो भारत सरकार द्वारा संचालित है, तो वो इसको नियंत्रित करती है, नियम बनाती है, उसको इम्प्लीमेंट कराती है, और ये भारत के वित्त मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। क्या होता है बच्चों, वस्तु एवं सेवा कर क्या है? से, वस्तु एवं सेवा कर परिषद है यानी काउंसिल है, उसके द्वारा संचालित है और भारत के वित्त मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। ये इस तरीके की व्यवस्था है। अभी हम मेन बात कर लेते हैं कि जीएसटी के तहत वस्तुओं और सेवाओं को निम्न दरों पर लगाया जाता है। जैसे बहुत सारे सामान हैं, किसी में जीरो परसेंट यानी जीएसटी जीरो है, एक भी ना लगाया जाए, ज़रूरी चीज़ें कुछ ऐसी होंगी, कुछ ऐसी हैं जिनमें पाँच परसेंट है, कुछ ऐसी जिनमें बारह परसेंट, कुछ में अठारह, कुछ में अट्ठाईस परसेंट। तो मान लीजिए कि अलग अलग वस्तुओं के हिसाब से कैटेगरी बांट दी गई कि कुछ में जीएसटी जीरो, कुछ में पाँच परसेंट, कुछ में बारह परसेंट और कुछ में अठारह, कुछ में अट्ठाईस परसेंट। इस तरीके से प्रोडक्ट बांट दिए गए। तो जो जैसा सामान खरीदेगा उसको उतना टैक्स जीएसटी के रूप में देना रहेगा कस्टमर को। अब जीएसटी के प्रकारों की बात करें तो ये सब आप जानते हैं, कोई भी आप जब बिल कंप्यूटराइज निकलवाएंगे उसमें जीएसटी का पूरा विवरण नीचे लिखा रहता है। मॉल से कभी सामान खरीदिए, वो देंगे आपको निकाल करके पर्चा, नीचे देखिए जीएसटी, और उसमें दो भाग में बटा भी होगा कि सीजीएसटी और उसमें लिखा होगा दूसरा एसजीएसटी, तो उसमें भी आप देख सकते हैं कितना टैक्स गवर्नमेंट को गया। तो इस जीएसटी के प्रकार अब हम आसा देख लेते हैं जो आप आसानी से समझ सकते हैं, और एक बिल आप जरूर देख लीजिएगा तो ताकि आपको आइडिया अच्छा हो जाए। तो एक होता है सीजीएसटी का मतलब central goods and services tax, ये केंद्र के हिस्से का जीएसटी टैक्स होता है, यानी जो भारत सरकार को जाता है। एसजीएसटी यानी जीएसटी के पहले एस लगा दी, यानी state goods and services tax, ये खरीदार राज्य के हिस्से का जीएसटी टैक्स टैक्स होता है, यानी जिस राज्य का कस्टमर उसको खरीद रहा है वो टैक्स तो उस खरीदार राज्य के हिस्से में जाता है वो जीएसटी टैक्स। और तीसरा होता है आईजीएसटी, कहलाता है integrated goods and services tax, यानी केंद्र और राज्य दोनों के हिस्सों को मिला करके बना ये टैक्स है जो कहलाता है आईजीएसटी। और एक और होता है यूजीएसटी या यूटीजीएसटी, यूटी का मतलब यूनियन टेरिटरी, इसको कहते हैं केंद्र शासित प्रदेश के हिस्से का ये टैक्स होता है। ये केंद्र शासित प्रदेश जो होते हैं वहाँ पर इसको प्रयोग किया जाता है, यूजीएसटी या यूटीजीएसटी, इसलिए इसको आपने कम सुना होगा। तो ये चार प्रकार हो गए। अब मैं इसको एक उदाहरण द्वारा सिंपल आपको समझा देता हूँ, तो आपको फिर वहाँ लिखने में आसानी होगी। मैं अभी शॉपिंग मॉल में गया था कुछ दिन पहले, वहाँ मैंने एक आइसक्रीम खरीदी, तो पूछा कि कितने की आइसक्रीम, उसने कहा आइसक्रीम सौ रुपया की है। ठीक है बच्चों, तो लेकिन जब उसने मुझे बिल निकाल करके दिया तो उसने क्या किया, उस पर अठारह परसेंट जी एस टी, तो सौ का अठारह परसेंट मतलब अठारह रुपये उसने लगा करके दिया। तो मुझे कुल कीमत कितनी पड़ी, सौ रुपये की आइसक्रीम, अठारह मुझे टैक्स देना पड़ा, तो मैंने कितना पैसा दिया, एक सौ अठारह रुपये मैंने उसको पे किया। तो वो तो बच्चों आइसक्रीम तो सौ रुपये की थी, उसने बिल दिया तो अठारह रुपये एक्स्ट्रा लिया, तो वो जो अठारह रुपये लिया वो जीएसटी का उसने लिया, उसमें अलग अलग नौ रुपये राज्य सरकार का और नौ रुपये केंद्र सरकार का था। जैसे कि आप बिल में नीचे देखेंगे तो उसमें लिखा रहेगा सीजीएसटी इतना रुपये वो और एसजीएसटी इतना रुपये ये। तो मैं बताया ना अठारह परसेंट जैसे लगा एक उदाहरण के लिए, तो उसमें अठारह परसेंट यानी अठारह रुपये हुआ, अठारह रुपये में आधा नौ रुपये केंद्र सरकार का और नौ रुपये राज्य सरकार का, ऐसे जाता है। तो कस्टमर को कितना पे करना पड़ा, एक सौ अठारह रुपये। तो ऐसे ही कोई भी अगर विक्रेता है, दुकानदार है, सामान जब बेचता है तो वो टैक्स अलग अलग जो जैसा सामान है, बताया ना जीरो, पाँच परसेंट, अठारह परसेंट या अट्ठाईस पर पाँच कैटेगरी मैंने ऊपर बताई थी, उतना लगेगा। और वो जो उसने टैक्स कलेक्ट किया कस्टमर से, वो जमा कराता है कहाँ पर, खाते में सरकारों की। तो वो फिर वहाँ जो शेयर होता है केंद्र सरकार का और राज्य सरकार का, वो उनके पास पहुँच जाता है। ठीक है बच्चों। और उत्पाद की जो कीमत होती है वो अपना विक्रेता या जो उत्पादन करता है वो पहुंच जाती है। आइसक्रीम की कीमत सौ रुपये थी, वो अपना सौ रुपये ले लेते हैं। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चलता है। तो ये बच्चों पूरा चैप्टर मैंने आपको इसमें करा दिया है। उम्मीद करता हूं कि अब इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न यदि पूछा जाएगा तो आप उसका उत्तर दे पाने में सक्षम होंगे। साथ ही ये हमारे दैनिक जीवन के लिए भी बहुत उपयोगी है। मैनेजमेंट का पार्ट है, आपने देखा होगा कि यही सारे हमारे जीवन में भी कहीं ना कहीं आता है। सारा चीज़ सुनने में, समझने में, करने में। मैनेजमेंट की जब बात आती है तो financial management की तो घरों में भी वही स्थिति होती है। शादी समारोह हम करते हैं तो ये सारे कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। संस्थाओं में भी स्टोर मैनेजमेंट होता है। ये सारे के सारे टैक्स हमारे जीवन में देखने सुनने को मिलते हैं। तो सब हमारे जीवन का पार्ट है। तो इसको आपको अपने जीवन का पार्ट बनाना है और समझ करके अपने कॉन्सेप्ट जरूर बनाना है। सिर्फ परीक्षा में पढ़ने के, लिखने के उद्देश्य से कि पास हो जाएंगे, सत्रह अठारह नंबर लाकर कुछ भी लिखे, इस उद्देश्य से मत पढ़िए। इस उद्देश्य से पढ़िए कि इसको आपको समझना है और जब आप इसको समझने लगेंगे तो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा और आगे चल करके जब आप कहीं जॉब करेंगे, जाएंगे, तो ये सारे कॉन्सेप्ट आपके काम आएंगे किसी न किसी रूप में। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आप thank you very much. Video देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। नेक्स्ट चैप्टर लेकर के फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।